गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे PRESENT CONTINUOUS TENSE। हम प्रेजेंट इंडेफिनिट पढ़ चुके हैं, तो आज हम क्या करेंगे, इस टेंस को आगे बढ़ाते हुए आज हम टेंस पढ़ेंगे PRESENT CONTINUOUS TENSE। अब इसकी पहचान क्या होती है? हिंदी वाक्य के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं आदि आता है। अब हमने देखा रहा है, रहे है, रहे हैं हम कब बोलते हैं? जब हमारा काम कंटिन्यूटी में होता है, यानी कि लगातार चल रहा होता है। तो PRESENT CONTINUOUS TENSE कौन सा होता है? जिसमें काम जब हम बात कर रहे होते हैं तब जारी रहता है, यानी कि जिस टाइम हम बोल रहे हैं तब हमारा कार्य अगर चल रहा है तो उसे हम कौन से टेंस में एक्सप्रेस करेंगे? PRESENT CONTINUOUS TENSE। जैसे हम अभी पढ़ रहे हैं, मैं पढ़ा रही हूँ, आप पढ़ रहे हो, तो ये कौन सा टेंस हो जाएगा? PRESENT CONTINUOUS TENSE। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं हम, रीना पत्र लिख रही है। अब ये वाक्य के अंत में देखो रही है, तो ऐसे वाक्य जिसके अंत में रही है, रहा है, रहे हैं आदि आता है, वो हमारे कौन से हो जाएंगे? PRESENT CONTINUOUS TENSE। अब इसकी स्ट्रक्चर क्या है? इसकी स्ट्रक्चर है अफर्मेटिव सेंटेंसेस की, यानी कि जो साधारण वाक्य होते हैं जिसमें ना या क्या नहीं होता उनको हम कहते हैं अफर्मेटिव। तो उनके स्ट्रक्चर क्या है? Subject plus is am are, यानी कि या तो इज आएगा या एम आएगा या आर आएगा, प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट। ये है सिंपल वाक्य का स्ट्रक्चर। अब हमें यह भी पता होना चाहिए इज किसके साथ आएगा, एम किसके साथ, आर किसके साथ, वो भी हम देख लेते हैं। इज, इज का प्रयोग हम किसके साथ करेंगे? जब हमारा सब्जेक्ट अगर ही है, सी है, इट है या सिंगुलर नाउन है, यानी कि जो हमारे सब्जेक्ट होंगे वो इनमें से अगर कोई है, ही, सी, इट या सिंगुलर नाउन सब्जेक्ट है, तो हम हेल्पिंग वर्ब क्या लगाएंगे? इज। एम का प्रयोग कहाँ करेंगे? सिर्फ एक ही सब्जेक्ट अगर हो, आई, आई अगर सब्जेक्ट है तो हम हेल्पिंग वर्ब क्या लगाएंगे? एम। आर का प्रयोग हम कहाँ करेंगे? जब हमारी सब्जेक्ट जो है वी, यू, दे या प्लूरल नाउन हो तो हम कौन सी हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे? आर। तो ये हमारी हेल्पिंग वर्ब थी।
अब हम इस टेंस की जो है हिंदी वाक्य को इंग्लिश में ट्रांसलेट करके देखते हैं। जैसे हम एक वाक्य लेते हैं, रीना पत्र लिख रही है। तो इसको हम इंग्लिश में कैसे बनाएँगे? सब्जेक्ट रीना। फिर हमने देखा हेल्पिंग वर्ब लगेगी इज़ एम आर में से कोई भी तो रीना क्या है हमारा? सिंगुलर है। तो कौन सी हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी? इज़. फिर है वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ I N G. Verb क्या है इसमें? राइट, लिखना, जिसके आखिर में ना साउंड आए। तो वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ I N G, इसका मतलब राइट के साथ I N G, writing a letter. Reena is writing a letter. Next sentence एक और देख लेते हैं हम, वे पत्र लिख रहे हैं। अब इसको अगर इंग्लिश में बनाए तो कैसे बनेगा? सब्जेक्ट क्या है? वे, दे। हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी? Is M R. अब हम देख चुके हैं आर किसके साथ आएगा? प्लूरल सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है? Plural. They are writing a letter. एक और सेंटेंस हम देखते हैं बना के, मैं पत्र लिख रही हूँ। अब सब्जेक्ट क्या है? आई, यानी कि मैं। अब मैंने तीनों क्लियर करवा दिए हैं, इज़ भी, आर भी, एम भी। I am, मैंने बताया था आई अगर सब्जेक्ट हो तो हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी? एम। एम सिर्फ आता ही आई के साथ है। I am writing a letter. अब हम इसका नेगेटिव स्ट्रक्चर देखते हैं। PRESENT CONTINUOUS को नेगेटिव में कैसे बनाते हैं, मतलब कोई काम के लिए ना भी कर सकता, भी काम नहीं चल रहा है जैसे, तो इसका पैटर्न क्या हो जाएगा? Subject plus is am are plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G plus object. अब इसको यूज करके देखते हैं। तुम अपना गृह कार्य नहीं कर रहे हो, ये वाक्य मैंने जानबूझ कर लिया है क्योंकि बच्चे सचमुच में अपना कार्य मुझसे चेक नहीं करवा रहे हैं, काम नहीं कर रहे हैं, तो हमने सोचा आज इसी सेंटेंस को जो है हम इंग्लिश में करते हैं। तुम अपना गृह कार्य नहीं कर रहे हो, तो इसको हम कैसे बनाएँगे? सब्जेक्ट क्या हो गया हमारा? तुम, you. Helping verb is am are में से क्या आएगी? यू के साथ हम पढ़ चुके हैं, क्या आएगी? आर। फिर नोट, हेल्पिंग वर्ब के बाद किसका यूज करना है? Not, you are not. Verb क्या है इसमें? करना, डू, डू के साथ I N G, you are not doing your homework. तुम अपना गृह कार्य नहीं कर रहे हो। बच्चों अपना गृह कार्य करो और चेक करवाओ। अब नेक्स्ट पैटर्न है हमारा इंटेरोगेटिव। इंटेरोगेटिव को हम क्या कहते हैं? प्रश्नवाचक भी कहते हैं। हिंदी में क्या कहेंगे? प्रश्नवाचक। अब इसका क्या पैटर्न है इंटेरोगेटिव का?
इंटेरोगेटिव में क्या होता है? हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाते हैं। हमारी हेल्पिंग वर्ब स्टार्टिंग में आ जाती है is am are plus subject plus verb की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट। और एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो क्या है? साइन ऑफ़ इंटेरोगेशन। ये ज़रूर आना चाहिए आखिर में। जैसे इस पैटर्न को भी हम अप्लाई करके देखते हैं वाक्य के ऊपर। क्या वह अपना गृह कार्य कर रही है? मतलब क्या वो अपना गृह कार्य कर रही है? तो इसे इंग्लिश में कैसे बनाएँगे? अब सब्जेक्ट देखो इसमें क्या है? सी, वह। सब्जेक्ट क्या है? वह। और सी के साथ हम पढ़ चुके हैं क्या आएगा? Is. Is she doing her homework? Sign of interrogation. ये क्या हो जाएगा हमारा? इंटेरोगेटिव का स्ट्रक्चर। अब हम एक और वाक्य आता है, हम ऐसे भी बोलते हैं कई बार चीज़ों को, क्या वह काम नहीं कर रही है? मतलब हमने पर्सन भी पूछ दिया और हमने मना भी कर दिया। तो ऐसे सेंटेंसेस को हम क्या कहते हैं? नेगेटिव इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंसेस। इनका स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा ये देखते हैं हम। Is M R, क्योंकि इंटेरोगेटिव में क्या होता है? हेल्पिंग वर्ब पहले। इंटेरोगेटिव का मतलब ही क्या होता है कि हेल्पिंग वर्ब स्टार्टिंग में आएगी सेंटेंस में। तो is am are plus subject plus not. अब इसमें सबसे ज्यादा ध्यान देने वाली बात वो क्या है कि भाई जो नोट है is M R के साथ नहीं जाएगा, वो अपनी पोजीशन पे ही आएगा, थर्ड पोजीशन पे सब्जेक्ट के बाद। लेकिन इसको कई बार हम ब्रीफ कर दें तो वो यहाँ इसके साथ जैसे इजेंट बोल दें, आरंट बोल दें, आरंट बोल दें तो नोट पहले आ सकता है। लेकिन अभी के लिए क्योंकि हम बेसिक्स क्लियर कर रहे हैं तो हम नोट को कहाँ रखेंगे? यहीं पर रखेंगे। Is am are plus subject plus not plus verb की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ ING plus object and next है हमारा, क्या वह अपना गृह कार्य नहीं कर रही है? अब इसको भी अगर हम बनाएँ तो ये हमारा कैसे बन जाएगा? वह सब्जेक्ट हो गया हमारा, वह के साथ क्या आएगा? Is. Is she not doing her homework? Sign of interrogation. अब हम समझ चुके हैं PRESENT CONTINUOUS TENSE को। एक्सरसाइज करते हैं, सब बच्चों को करनी है ये। मैं सेंटेंसेस बता देती हूँ कौन कौन से हैं। फर्स्ट वन है हमारा, मैं अंगूर खा रहा हूँ। अब इसमें जो भी वर्ब जो है अगर कोई डिफिकल्ट होगी तो उसकी इंग्लिश में अभी बता देती हूँ। क्या वे पार्क में घूम रहे हैं? घूमना की क्या होता है? वॉक, डब्ल्यू ए एल के। मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ, खेलना की क्या होता है? प्ले। सरला गाना गा रही है। अब गाना सॉन्ग होता है, गाना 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 जो होता है उसको हम क्या कहते हैं? सिंग, एस I N G. चपरासी घंटी बजा रहा है। अब इसमें बजाने की क्या हो जाएगी? Ring, R I N G, ring.
वह पेपर दे रहा है, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें देना का गिव नहीं कहेंगे, पेपर देना और पेपर लेना की इंग्लिश अलग होएगी। देना में टेक और लेने में गिव, उल्टा हो जाता है। वैसे हम इंग्लिश में देने को क्या कहते हैं? गिव, और लेने को क्या कहते हैं? टेक। लेकिन एग्जाम में उनका उल्टा कर दो, पेपर देने या एग्जाम देने में उल्टा कर दो। वह पेपर दे रहा है, गिव नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आएगा? टेक। क्या मैं अपना गृह कार्य नहीं कर रहा हूँ? गृह कार्य होमवर्क करने की डू. अध्यापक बच्चों को डांट रहे हैं। अब यहाँ भी ये डांट रहे हैं, डांटने की क्या होती है? स्कॉल्ड। बच्चे शोर मचा रहे हैं, शोर मचाने की क्या होती है? मेक ए नॉइस। हम नदी में तैर रहे हैं, तैरने की क्या होती है? स्विम।